आज हम discuss करने जारे हैं जामिय विलैयवालया के फॉर्म एडिटिंग के बारे हम discuss करने जा और आप कैसे एडिट कर सकते हैं एडिट करते हैं आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है और क्या क्या एडिट कर सकते हैं यह हम इस वीडियो में डिसकर्स करने वाले हैं तो सबसे पहले आपको जामिया मिले एसलामे की साइट पर जाना है जेमाई सीओ डॉट इन ठीक है तो जब आप साइट पर जाएंगे उसके बाद यहां किया करना है फिरले यहां पर एड्रस डालना है और यहां पर पासवर्ड डालना है सबसे पहले आपको क्या करना है email address फिल करना यहाँ पर और यहाँ पर password और फिर आपको submit कर देना है तो हम सबसे पहले email address और password फिल कर लेते हैं ठीक है तो हमने यह email address और password फिल कर लिया उसके बाद क्या करना है submit कर देना है अब देखिए आप जब सब्मिट पर क्लिक कर देंगे तो ऐसा जो है पेज ओपन हो जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है यहां पर माई एप्लिकेशन पर क्लिक करना है तो देखिए क्लिक करते हैं माई एप्लिकेशन पर ठीक है तो जैसे आप माई एप्लिकेशन पर क्ल complete detail आ गई उसके बाद आपको क्या करना है यहां पर या जो आपको तीन डॉट्स दिख रहे हैं ठीक है आपको इस पर क्लिक करना है ठीक है तो इस पर आप क्लिक करेंगे तब आप देख पाएंगे आप क्या क्या चीज़ें edit कर सकते academic detail document detail और preference entry preview and confirm ठीक है तो आईए हम क्लिक करते हैं academic detail पर तो जैसे ही आप academic detail पर क्लिक करेंगे तो यह page open हो जाएगा ठीक है उसके बाद अगर आप यहां पर कुछ edit करना चाहते हैं ठीक है कि अगर मान लिजे कोई mistake हो गई थी कि आप school का नाम गलत फिल हो गया था या year of pass यह आपका result आया नहीं था अब result आ गया कर लेंगा अगर आपको change करते हैं तो ठीक है फिर आगे आप क्या edit कर सकते हैं document के बारे में अगर हम बात करें यहां पर name of the document की आप लोग को पता है कि अभी class 12 का board का result आया नहीं है तो इसमें तो आप कुछ नहीं कर सकते लेकिन बच्चों का आया है और document upload करना चाहें अब वो भी आप upload कर पाएंगे ठीक है फिर आपको यहां पर save and proceeds पर click करना है ठीक है अब बात आती है preference entry ठीक है तो यहां पर preference entry और जो है अगर reservation category आपकी गलत फिल हो गई थी तो आप change कर सकते है reservation category पर click करेंगे और आप यहां पर change कर पाएंगे ठीक है तो यहां पर journal तो यहां पर journal फिल है अगर आप course preference change करना चाहते है जैसे यहां पर sociology पर लिखा है आप इसको change करना चाहते है बिया ओनर जियोग्राफी आप जो है first पर लाना चाहते तो आप इसको change भी कर सकते हैं तो आपको क्या करना है इसको change कर लेना है ठीक है तो आपको इसको क्या करना है change कर ल and continue पे click करना है ठीक है आप save and continue पे click करेंगे और यह आपका फिर change हो जाएगा ठीक है उसके बाद आपको क्या करना है उसके बाद यह आप देख पाएंगे कि यह save and changes पूरा का पूरा हो गया होगा उसके बाद आप इसको print निकाल सकते हैं और फिर आप जो है dashboard पे आजाएंगे आपको जो चेंज करना था जो जो ऑप्शन से चेंज करने के आप change कर सकते ठीक है इसके अलावा कि आप कुछ होड़ चेंज कर सकते हैं नहीं अभी चेंज करने के अगर बात करें तो change करने का option आपके पास सरिफ जो जो चीजें थी वह आप change कर पाएंगे तो change क्या क्या कर पाएंगे यहां पर आपको just edit and view पे click करना है और edit व्यूव में आप क्या क्या change कर सकते हैं यहां पर इन्हों नहीं है याद रखना है आप जब edit कर देंगे तो उसको save and proceed आपको click जरूर करना है तभी save होगा ठीक है तो यह चीज़ आपको ध्यान रखने तो आप जैसे अभी मैंने आपको करके दिखाया जस्त आपको वैसे ही process follow करना है और आप अपना save कर लीजिएगा सारी चीज़े करके एक-एक step आपको चेक करना है अगर school में मिस्तेक हुई है तो आप school का नाम ठीक कीजिए और उसके बाद save and proceed कीजिए document upload करना है आपका result आ गया तो आप document upload कर दीजिए marks fill कर दीजिए फिर save and proceed पर आप अपने ठीक कराए वह सारी चीज़ें फिर ठीक हो जाएगे ठीक है अब इसके अलावा आप लोग कोई ओड़ाउट हो तो आप comment कर सकते हैं तो editing आप ऐसे कर पाएंगे ठीक है थैंक यू